हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं vocab from SP Bakshi. Friends, आज के वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वर्ड्स 81 टू 90। फ्रेंड्स, लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है, एक एक वर्ड को बड़े ध्यान से समझिएगा क्योंकि सिंप्लीफाइड वे में आपको सारी वोकेब कराई जा रही है। तो चलिए फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। देखिए, जो सबसे पहला वर्ड है यहाँ वो है बोवाइन। और जो बोवाइन है, बोवाइन का मतलब होता है गाय के जैसा, यानी लाइक अ काउ। और इस वर्ड की अगर नेचर की बात करें तो ये है फ्रेंड्स एडजेक्टिव ऑफ काउ, यानी गाय जैसा। आप कह सकते हैं बोवाइन डिजीज। अगर कोई डिजीज गाय के जैसी है तो उसको आप कह सकते हैं बोवाइन डिजीज। क्लियर? और दूसरा नेचर के सेंस में भी आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं, जैसे she is bovine by nature, she is bovine by nature. कोई सीधा साधा सा इंसान है, चूंकि गाय सिंबल है बिल्कुल सादगी का, एक सीधेपन का, तो कोई इंसान अगर गाय के जैसा है तो कह देते हैं हम वहाँ she is bovine by nature. अक्सर पेरेंट्स कहते हैं कि हमारी बिटिया तो कैसी है, गाय के जैसी है, यानी सीधी सादी सी है, तो वहाँ हम इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं she is bovine by nature. और ये जो वर्ड है ये एक दूसरा वर्ड है friends, haughty, H A U G S T Y, haughty, और जिसको आप कहते हैं घमंडी। तो ये जो घमंडी है, हॉटी है, ये इसका अपोजिट वर्ड है। बात क्लियर? चलिए नेक्स्ट वर्ड है friends baffle, B A double F L E, baffle. Baffle क्या है फ्रेंड्स? बैफल है चकरा देना यानी घबरा देना, जिसको आप कह सकते हैं परप्लेक्स और फ्रस्ट्रेट। चकरा देना और घबरा देना। चकरा देने, घबरा देने के लिए हम बैफल को यूज करते हैं, यानी परप्लेक्स और फ्रस्ट्रेट को। क्लियर? अगर यूज की बात करें तो हम कह सकते हैं the wrong signal baffled the enemy, the wrong signal baffled the enemy, कि एक ऐसा सिग्नल दे दिया, गलत सिग्नल दे दिया, उससे जो दुश्मन है वो चकरा गया। सिंपल सा वर्ड है चकराना, आप जानते ही हैं, कॉमन वर्ड है, आप अपनी लैंग्वेज में यूज करते ही हैं। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स बर्सर्क। और जो बर्सर्क है, बर्सर्क क्या है फ्रेंड्स? ये है पागल हो जाना, जिसे हम कहते हैं पगला जाना। क्लियर? फ्रेंजीज्ड, ये फ्रेंजीज्ड क्या है? ये इसका सिनोनिम है बर्सर्क का। और इस वर्ड की नेचर की बात करें बर्सर्क, तो ये क्या है फ्रेंड्स? ये है एडजेक्टिव बर्सर्क। और दूसरा वर्ड एक आता है अमक, और एक वर्ड और है अमोक, अमक एंड अमोक। तो जो अमोक है और जो अमक है ये भी इसके दो सिनोनिम है। और अक्सर आप यूज करते हैं इस वर्ड को, बर्सर्क को जो यूज किया जाता है गो बर्सर्क, इस फ्रेज में अक्सर ये यूज किया जाता है। और इसको गो बर्सर्क को आप कहते हैं पगला जाना या पागल हो जाना। क्लियर? कोई व्यक्ति पगला गया। कई बार हम वर्ड इसको अगर यूज की बात करें, हम कहते हैं the police went berserk, the police went berserk and began to lathi charge, कि पुलिस पगला गई और उसने लाठी चार्ज शुरू कर दिया। क्लियर? तो वहां इस वर्ड को हम यूज कर सकते हैं, यानी गो बर्सर्क। और गो बर्सर्क क्या है? पगला जाना। कोई व्यक्ति पगला गया, कोई एनिमल पगला गया, तो वहां हम इस वर्ड को यूज कर सकते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट करते हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स बुटीक। बुटीक बड़ा कॉमन वर्ड है। कोई ऐसी शॉप जो फैशनेबल टॉयज बेचती है या फैशनेबल क्लोथ्स बेचती है, तो वहाँ हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं बुटीक को। क्लियर? और अगर इस वर्ड की बात करें तो ये वर्ड नाउन है और आप कह सकते हैं दुकान। बात समझ में आ गई? कॉमन वर्ड है, आ, बड़ा फैमिलियर सा है आपके लिए। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स ब्रीच। ब्रीच, और ब्रीच क्या है? ब्रीच है करार भंग, इसको आप कहते हैं ब्रीच करार भंग, यानी कोई कॉन्ट्रैक्ट है, अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट ब्रीक हो जाता है, ब्रीकिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तो वहां आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं ब्रीच को, यानी ब्रीकिंग ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट, कोई कॉन्ट्रैक्ट का टूट जाना, भंग हो जाना। और कॉन्ट्रैक्ट के साथ में फ्रेंड्स कोई ड्यूटी है, ड्यूटी को टूट जाना, पीस, रिफ्ट, इन सेंसेस में इस वर्ड को हम यूज करते हैं। और आप कह सकते हैं ब्रीच ऑफ पीस, सिंपल सा यूज है, ब्रीच ऑफ पीस भी कह लीजिए। और अगर इस वर्ड की बात करें तो नेचर क्या होगी फ्रेंड्स, इसकी वर्ब है ब्रीच, करार भंग। तो ब्रीच ऑफ पीस यानी शांति भंग करना, ब्रीच। बात क्लियर। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स बिजैरे। और बिजैरे क्या होता है? बिजैरे का जो मतलब होता है वो होता है फ्रेंड्स भद्दा या अजीब, इसको हम कह सकते हैं ग्रोटेस्क। स्पेलिंग पे ध्यान देना बिजैरे की, B I Z A double R E, bizarre. और ये क्या है फ्रेंड्स? ये एडजेक्टिव है, यानी भद्दा या अजीब, भद्दा या अजीब, वो क्या है? बिजैरे है। और ग्रोटेस्क इसका एक सिनोनिम आपको मिलता है और दूसरा मिलता है ऑकवर्ड, जिसको आप कह सकते हैं ग्रोटेस्क और ऑकवर्ड। ऑकवर्ड जानते हैं, कॉमन वर्ड है। ग्रोटेस्क आपने शायद ना सुना होगा। ग्रोटेस्क, ग्रोटेस्क भी क्या है? बिजैरे है, यानी भद्दा है और अजीब है। किसी का जो व्यवहार है, एटिकेट्स है, वो क्या है फ्रेंड्स, वो आपको दिख रहे हैं, अजीब सा व्यवहार किसी व्यक्ति का दिख रहा है तो वहां आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं। कह सकते हैं आप बिजैरे मैनर, यानी कोई अजीब व्यवहार। और बिजैरे एटिकेट, एटिकेट की स्पेलिंग बहुत आती है फ्रेंड्स एग्जाम में, E T I Q U E double T E, अक्सर इसमें हम गलती कर देते हैं। E Q E T I A T Q U E double T E, spelling पे ध्यान देना यहाँ पे, एटिकेट। और बिजैरे मैनर, बिजैरे एटिकेट, और you can say bizarre decorum, डिकोरम क्या होते हैं? डिकोरम होते हैं फ्रेंड्स कोई मर्यादा जिसे हम कहते हैं कि हर चीज़ का एक डिकोरम होता है। किसी भी चीज़ को देखें तो सबका डिकोरम होता है, कहीं हमें किस तरह से बात करनी है, किस मर्यादा में हमें रहना है, तो वो जो मर्यादा है वो कहलाती है डिकोरम। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है बोर्ड, B O D E, bode. और बोर्ड क्या है? बोर्ड होता है फ्रेंड्स भविष्य सूचित करना। ये नेचर की बात करें वर्ब है, भविष्य सूचित करना। क्लियर फ्रेंड्स? और अक्सर ये इडियमेटिक यूज में आता है। इडियमेटिक यूज क्या है इसका? बोर्ड वेल और बोर्ड इल। बोर्ड वेल और बोर्ड इल। बोर्ड वेल को आप कहते हैं फ्रेंड्स भला, और बोर्ड इल है उसको कहते हैं आप बुरा। भला और बुरा। क्लियर? बोर्ड वेल और बोर्ड इल, अक्सर इन्हीं यूज में ये वर्ड हमें दिखाई देता है। नेक्स्ट वर्ड है friends blasphemous. Blasphemous, clear? B L A S, spelling अच्छी है friends, B L A S P H E M O U S, blasphemous. और ब्लास्फेमस क्या है इसकी बात करें तो ये वर्ड है फ्रेंड्स एक एडजेक्टिव, और ब्लास्फेमस का जो मतलब होता है वो होता है इस निंदनीय, ईश निंदनीय। क्लियर? यानी जिसको आप कह सकते हैं ईश्वर की निंदा करना, ब्लास्फेमस। इम्पायस और इरिलीजियस, इरिलीजियस। क्लियर फ्रेंड्स? यानी रिलीजियस तो हो गया धर्म, धार्मिक, और इसमें इसका ऑपोजिट हो गया इररिलीजियस और इम्पायस। क्लियर? आप कह सकते हैं ब्लास्फेमस एक्ट, अगर कोई ऐसा काम किया जा रहा है जिसमें ईश्वर की निंदा हो रही है तो वो काम क्या कहलाता है? वो कहलाता है ब्लास्फेमस एक्ट। एक्ट और you can say act of blasphemy. यहाँ इस ये फेमस तो फ्रेंड्स क्या हो गया, ब्लास्फेमस, ये एडजेक्टिव है, लेकिन इसकी वर्ब, इसकी अगर नाउन की बात करें तो वो हो जाएगा ब्लास्फेमी। यानी ब्लास्फेमी क्या है? इस निंदा, एक्चुअल में फ्रेंड्स पड़ोसी देश है हमारा पाकिस्तान, वहाँ पर ये एक कानून है ब्लास्फेमी का। तो वहाँ क्या करते हैं, किसी भी व्यक्ति को अगर कोई ईश्वर की निंदा कर रहा है तो वो क्या करते हैं, उस कानून के अंतर्गत उन्हें राइट मिला हुआ है कि वो किसी की भी जान ले लेते हैं। अक्सर किसी की जान लेनी है, कह दिया भाई क्या कर रहा है, ब्लास्फेमी कर रहा है, इस निंदा कर रहा है, इसलिए इसको चलो निपटा देते हैं। तो इस कानून का बड़े गंदे तरीके से पाकिस्तान में यूज़ किया जाता है। क्लियर। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स चाइड। और चाइड क्या होता है? चाइड का जो मतलब होता है स्कोल्ड, यानी डांटना, स्कोल्ड। क्लियर। और अगर यूज की बात करें तो you were chided for coming late, you were chided for coming late, कि तुम्हें देर आने के कारण डांटा गया। और you were scolded for coming late. Clear. और इस वर्ड की अगर नेचर की बात करें तो ये क्या होना चाहिए फ्रेंड्स, ये होना चाहिए वर्ब। क्लियर, वर्ब है। चलिए नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कन्वर्सेंट। कन्वर्सेंट, और कन्वर्सेंट क्या होता है फ्रेंड्स, इसको आप कह सकते हैं फैमिलियर, यानी किसी से परिचित होना, फैमिलियर। और एक चीज और है फ्रेंड्स, इसके साथ हमेशा प्रीपोजिशन जो फॉलो होता है वो आता है विद, कन्वर्सेंट विद। और आप हिंदी में अगर कहें तो आप कह सकते हैं फैमिलियर, यानी परिचित। हम किसी चीज से फैमिलियर होते हैं तो हम किसी चीज से कन्वर्सेंट होते हैं। जैसे conversant with the rules of law, conversant with the rules of law, कि जो लॉ है, कानून है, कानून के नियमों से मैं क्या हूं, परिचित हूं। तो कन्वर्सेंट विद, यह प्रपोजिशन पे स्पेशली फोकस करना, क्योंकि ये प्रपोजिशन वाली ये चीज़ें आपको कहाँ मिलेंगी, ये स्पॉटिंग एरर में भी मिलेंगी। क्लियर फ्रेंड्स। तो बहुत सारे एस्पेक्ट यहाँ से आपके कवर हो रहे हैं, स्पेलिंग भी कवर हो रही है, सिनोनिम भी, एंटोनिम भी, और पार्ट्स ऑफ स्पीच भी कवर हो रही है। तो एक एक पॉइंट को आप बड़े ध्यान से समझते चलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे के टेन वर्ड्स डिस्कस करेंगे। Now thanks for watching this video.